So hello बच्चों, welcome back. अपने यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के एडवांस के PYQs करने वाले हैं 2018 से लेके आपको 2022 तक के, ठीक है। तो चलिए अपने यहाँ पे इसको शुरू करने वाले हैं। एंड इसके अलावा हमने जितने भी एडवांस के PYQs किए हैं उस सभी का प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। चलिए, तो ये आपका सबसे पहला सवाल है। ध्यान से देखिए कैसे हम सवाल को अप्रोच कर सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं। इस प्रश्न में आपसे कहता है कि भैया आपके पास यहाँ पे आर है, यहाँ पे एल है, आर टू एल, यहाँ पे देखिएगा बैटरी का पोलैरिटी कैसे है और यहाँ पे आपका कैसा है। समय शून्य पे आपका ये जो S1 switch है, S2 switch है, उन दोनों को आपको क्लोज किया जाता है, right. The current I in the middle wire reaches its maximum magnitude of I max at time t equals to tau, right. हमसे सवाल में पूछता है कि भैया इस I max की वैल्यू कितनी है और वो टाउ की वैल्यू कितनी है जब आपका करंट इस मिडिल वाले वायर में आपको मैक्सिमम रीच किया था, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको सवाल को रीड करके समझ में आ जाता है कि भैया ये आपको एलआर का सवाल है जहां पे ग्रोथ ऑफ करंट की हम बात करते हैं। दूसरा हमसे यहाँ पे कहता है कि ये वाला करंट आपका मैक्सिमम कब होगा, यानी कि हमको ये करंट को as a function of time निकाल के उसे मैक्सिमाइज करना पड़ेगा, मैक्सिमम मिनिमम का फंडा लगाना पड़ेगा। तो that is how your thought process should be. अच्छा, सपोज कीजिए आपने इसको क्लोज कर दिया है। अगर हम ध्यान से देखें इस पॉइंट का पोटेंशियल अगर हम जीरो बोल देते हैं तो इस पॉइंट का पोटेंशियल हमें प्लस we बोलना पड़ेगा। यहां से ऊपर जाएंगे तो इस पॉइंट का पोटेंशियल हमें जीरो बोलना पड़ेगा एंड यहां से अगर इधर जाएंगे तो इस पॉइंट का पोटेंशियल हमें यहां पे माइनस we कहना पड़ेगा। अगर तुम यहां पे और ध्यान से देखो तो आप देख सकते हैं कि ये जो आपका एलआर सर्किट है, राइट, उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आपका V minus zero, right, and ये जो आपका आर और टू एल का सर्किट है उसके अक्रॉस भी आपका पोटेंशियल डिफरेंस V का है। तो हम साफ साफ देख सकते हैं कि इस वाले ब्रांच में आपका करंट ग्रो कर रहा होगा। मान लेते हैं यहाँ पे करंट I1 है, current will flow from higher potential to lower potential. या इस ब्रांच की बात करें तो यहाँ पे आपका जीरो हायर पोटेंशियल है, माइनस we lower potential है। तो यहाँ पे आपका सपोज कीजिए I2 current flow कर रहा है, तो इस वाले जंक्शन पे आप जब KCL लगाएंगे तो आप कह सकते हैं कि sir I1 is equal to I plus I2। यहाँ पे इक्वेशन लिखिए कि sir I1 is equal to I plus your I2। अब इसके बाद आपको I को लिखना पड़ेगा, that is your I1 minus your I2। और सर इस I1 को हम क्या लिख सकते हैं, ग्रोथ ऑफ करंट का फॉर्मूला एक LR circuit में क्या होता था, that is equal to I is equal to I naught, right, one minus e to the power minus R T divided by L. Now if you see here very very carefully, ये I naught होता था आपका मैक्सिमम करंट इन के थ्रू कितना पास कर सकता है। तो स्टेडी स्टेट की अगर हम बातचीत करेंगे तो आपको ये देखना चाहिए कि स्टेडी स्टेट में ये इंडक्टर आपका एक प्लेन वायर की तरह बिहेव करता है, यानी कि यहां पे आपको जो मैक्सिमम करंट फ्लो कर सकता था that is your V by R itself.
क्योंकि अगर ये आपका एक प्लेन वायर बन जाता है तो यहाँ पे सिर्फ एक रेजिस्टेंस आर होगा जिसके across potential difference V minus zero है। तो हमको I one पता चल गया। I one में आई नॉट की जगह हम लिखेंगे यहाँ पे जनाब आपको V by R, right, one minus e to the power minus R T divided by L. ठीक बात है सर। माइनस आई टू की अगर हम बातचीत करें तो यहाँ पे भी आपका जो आई टू में आपका जो ये आई नॉट वाला टर्म होएगा वो आपका again V divided by R ही होने वाला है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं इसको भी V by are. बस केयरफुल ये रहना है कि अब आपका यहाँ पे minus R T by L की जगह टू एल होने वाला है, क्योंकि ये आपका टू एल था। बस हो गया आपका यहाँ पे current as a function of time निकल के आ गया है। तो इसको आप थोड़ा सा जो है रीअरेंज कर दीजिए। आप यहाँ पे जब V by are को कॉमन ले लोगे तो आपको यहाँ पे दिखना चाहिए कि ये आपका हो जाएगा e to the power minus R T by two L minus e to the power minus R T by L. Clear है एकदम। अब इस वाले फंक्शन को, ये जो आपका current as a function of time निकल के आया है, इसको डिफरेंशिएट करके जीरो के बराबर करना होगा मैक्सिमाइज करने के लिए। D I by D T should be equal to zero. तो अगर हम ऐसा करें, देखिए ये we by are तो आपका राइट साइड में जाके जीरो में मिल जाएगा। ये काम तो आप भी खुद से कर सकते हैं, फिर भी एक बार देख लीजिए। इसको आप जब डिफरेंशिएट करेंगे तो आपका minus R by two L बाहर आएगा, minus R by two L e to the power minus R T by two L इस, अच्छा माइनस यहां पे आपका माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सो दिस बिकम्स प्लस। यहां पे आपका सिर्फ और सिर्फ आर बाई एल बाहर में आएगा और e to the power minus R T by L equals to zero. Clear है? यहां से आप साफ देख सकते हैं R by L, R by L को आप जाके जीरो में मिक्स कर देने वाले हो। हाँ जी सर, ओके। और ध्यान से देखिए आप अगर यहाँ पे, तो आपको देखना चाहिए कि e to the power minus R T by two L is equal to two times e to the power minus R T by L. ठीक है। अच्छा, अब एक काम करो ना, मैं क्या कह रहा हूं, इस वाले टर्म को e to the power minus R T by L को राइट साइड ना रख के आप इसको इसके नीचे भी तो रख सकते थे, e to the power minus R T by L. अब क्या बात है, आपका बेस सेम है तो आप एक्सपोनेंट को आपस में सब्ट्रैक्ट कर देते थे, याद है? तो आप यहां पे क्या लिखोगे, ये आपको हो जाएगा minus R T by two L minus of this वाला exponent which becomes plus, that is your R T by L. तो ये आपको R T by two L बन जाने वाला है। क्लियर है? तो इसको नीचे से हटा सकते हैं और ऊपर में आपका ये बेसिकली प्लस साइन आ जाएगा। इतना बेसिक आपको आता है एक्सपोनेंट वाला फंडा। अब क्या बात, दोनों तरफ लॉग ले लो, तो this is your R T by two L is equal to log two. तो यहां से आपका टी कितना निकल के आ रहा है, two L by R times log two. तो भैया ये वो टाइम है जब आपका करंट मैक्सिमम रहा होगा, and that is your option number capital D.
ठीक, अब दूसरा बात सर, आई मैक्सिमम कैसे निकालेंगे? तो भैया आई मैक्सिमम के लिए ये जो टाइम आपका निकल के आया है, या फिर, या फिर रादर ये जो आपकी कंडीशन निकल के आई है, इसको आपको इस वाले टर्म में सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा। ना look here very very carefully, इन चीजों को यहां से हम हटा देते हैं, इनकी हमें जरूरत नहीं है, हमें इस वाले इक्वेशन की जरूरत है जिसे हमें यहां पे अब सब्स्टिट्यूट करना चाहिए। So I is equal to V by R. My dear student, आपको यहां पे दिख रहा है कि E to the power R T by twelve two के बराबर है। क्लियर है? तो यहां पे तो e to the power minus R T by twelve है, तो क्या हम इसे वन बाई टू नहीं लिख सकते? भैया आप इस टर्म को one by e to the power R T by twelve लिख सकते थे, तो ये तो वन बाई टू हो गया है, माइनस ऑफ यहां पे आपको देखिए ऊपर में minus R T by L है। क्लियर है मेरी बात? अच्छा, तो इस वाले चीज को ध्यान से देखिएगा, इस वाले चीज को आप यहां पे लिख सकते थे e to the power plus R T by L ऐसे करके। क्लियर है? अब तुम खुद ही मेरे को बताओ यहां पे क्या, क्या इस वाले चीज को हम लोग वन बाई फोर नहीं लिख सकते? एक बार आप ध्यान से देख लीजिए, है ना, एक बार आप ध्यान से उसको देख लीजिए कि क्या हम लोग उस चीज को वन बाई फोर नहीं लिख सकते हैं। यहां से भी आपको ये बात समझ में आ जाना चाहिए, आप चाहो तो इसको चेक कर सकते हो। वन बाई फोर बोले तो इस वाले टर्म को आप यहाँ पे फोर बोल सकते हो। दोनों तरफ स्क्वायर कीजिए, अगर आप दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो ये आपको आर टी बाई एल हो जाएगा और ये आपको फोर हो जाएगा। So yes sir, we could have replaced this entire term by four itself. खत्म। तो ये आपको कितना आ जाएगा, V by four into R. ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है एकदम, राइट? चलिए चलिए तो यहां से हम लोग सवाल को अब और आगे लेके चलते हैं। Let us see the next question. तो इस सवाल का सही जवाब रहा option number B and D. अगला सवाल देखिए, ये सवाल आपका 2019 का सवाल है और ये एक बहुत ही स्टैंडर्ड सा अप्रोच, स्टैंडर्ड सा वैरायटी है। सवाल में आपसे कहता है कि आपके पास भैया वाई एक्स एक्सिस है, इस प्लेन में, एक्स वाई प्लेन में आपको एक पैराबोलिक शेप का वायर है। ठीक है, अभी शुरुआत में वायर का जो ये वाला एंड है वो ओरिजिन पे है। ये वायर जो है आपको किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो एक्स डायरेक्शन में ये वायर आपको राइट साइड एक कांस्टेंट स्पीड we not से ट्रैवल कर रहा है। ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड आपको इस रीजन में जो है ना यूनिफॉर्म नहीं है, नॉन यूनिफॉर्म है। B naught one plus Y by L power beta K cap. Positive K cap बताता है कि फील्ड आपको आउट ऑफ द प्लेन है, एंड ये वाई आपको बताता है कि आप जब वाई एक्सिस में ऊपर बढ़ते जाओगे तो आपका फील्ड बदलता जाएगा, यानी इस वाली लेयर पे फील्ड अलग है, इस वाली लेयर पे फील्ड अलग है, इस वाली लेयर पे फील्ड अलग है, and so on. That is the meaning of variation of B with Y.
If V naught, B naught, L and beta are positive constants and delta phi is the potential difference developed between the ends of the wire, then the correct statement is or are. तो ये भी आपका more than one correct type question होता है जहां पे आपको सिर्फ और सिर्फ उन्हीं ऑप्शन को टिक करना चाहिए जहां पे आप सुपर कॉन्फिडेंट है। It is better to get a partial mark rather than getting a negative minus two marks. Clear है एकदम? अब देखिए इसको समझने का तरीका क्या है। हालांकि यहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली ये बता सकता हूँ कि आपको इसका प्रोजेक्शन लेना होता है, लेकिन समझिएगा मेरी बात को। सपोज कीजिए कि आपने इस वायर पे एक डीएल लेंथ लिया है, यहाँ पे दिखाने के लिए कुछ ज़्यादा ही बड़ा लेंथ हम लोग ले रहे हैं। सपोज कीजिए आपने यहाँ पे एक डीएल लेंथ का वायर लिया है, तो डीएल लेंथ हमने कैसे लिया जनाब, कुछ ऐसे लिया है, ठीक है। This is your DL length. Field आपको आउट ऑफ द प्लेन है, यहाँ पे फील्ड आपको यहाँ पे आउट ऑफ द प्लेन है। हाँ जी सर, हमें ईएमएफ इंड्यूस की बातचीत करनी, यानी मोशनल ईएमएफ का बात हो रहा है, और मोशनल ईएमएफ जो आपको होता है वो आपको पता होना चाहिए वी क्रॉस बी के साथ आप एल वेक्टर का ना डॉट लेते हो। यहाँ पे नेगेटिव साइन, ये सब साइन को भी हम इग्नोर कर रहे हैं, हमें सिर्फ यहाँ पे डॉट में इंटरेस्ट है। आप यहाँ पे V cross B dot L vector करते हो। अगर तुम ध्यान से देखो आपका जो ये एलिमेंट है डीएल वेक्टर, ये तो आपको राइट साइड ही जा रहा है विथ वेलोसिटी we, और आपका फील्ड जो है वो आउट ऑफ द प्लेन है। तो सर आपका जो वी क्रॉस बी होगा उसका डायरेक्शन किधर रहेगा? आप यहाँ पे वी क्रॉस बी का डायरेक्शन तो निकाल सकते हो ना, आप अपना हाथ चला के डायरेक्शन को निकालो तो आपको समझ में आएगा कि आपका जो वी क्रॉस बी है उसका डायरेक्शन आपको आने वाला है नीचे की तरफ। तो ये जो डायरेक्शन है वो आपको वी क्रॉस बी का है। क्लियर सर? अच्छा, तो भैया हमको पता चल गया है कि सर मेरा जो वी क्रॉस बी है उसका डायरेक्शन नीचे की तरफ है। ये जो वायर डीएल वेक्टर है आप इसका एक्स में और वाई में कंपोनेंट ले सकते थे। सो बेसिकली आपका ये डीएक्स वेक्टर होता और इसका वाई में आपका एक कंपोनेंट हो जाता डीवाई वेक्टर, ठीक है। तो अगर तुम ध्यान से देखोगे तो ये जो डीवाई कंपोनेंट है लेंथ का, वो आपको कहीं ना कहीं इस वी क्रॉस बी के साथ जो है वो एंटी पैरेलल है। सो बेसिकली डीवाई वेक्टर जो है वी क्रॉस बी के साथ डॉट प्रोडक्ट दे देगा, लेकिन जो आपका डीएक्स है, ये जो आपका डीएक्स है जनाब, वो आपको इस वी क्रॉस बी के साथ परपेंडिकुलर है, तो इसका डॉट तो जीरो आ जाएगा। तो हमको इतना समझ में आ रहा है कि आपका ये जो वायर्स है ना, ये जो आपका वायर है, इसका वाई, इसका वाई एक्सिस के अलोंग जो आपका प्रोजेक्शन होगा, यानी कि इस लेंथ का प्रोजेक्शन इसके अलोंग, तो इसका जो वाई एक्सिस में आपका प्रोजेक्शन है, ये लेंथ, इस वाले लेंथ में आपको ईएमएफ इंड्यूस होगा। इसका जो एक्स एक्सिस में प्रोजेक्शन आएगा उसमें आपको ईएमएफ इंड्यूस नहीं होने वाला है। सो हम इस वायर को रिप्लेस कर सकते थे एक ऐसे वायर से एक ऐसे वायर से, ध्यान से देखिएगा, एंड्स को हमने मेंटेन रखा है लेकिन हमने ऐसे आपका कनेक्शन किया हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका ये जो वायर है वो इस डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहा है और ये वाली लेंथ इस वेलोसिटी के पैरेलल है। तो इस वाले लेंथ में आपको कोई भी ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा, इस वाले लेंथ में आपको ईएमएफ इंड्यूस होगा, जो कि हमने यहाँ पे भी दिखाने की कोशिश की है आपको। ठीक, तो ये वाला पॉइंट जो है वो आपको काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है अगर आपको इसको इन डेप्थ समझना है कि क्यों हम लोग इसका वाई वाला जो प्रोजेक्शन है उसी को इस्तेमाल करते हैं। जहां तक बात इसके बाद सॉल्विंग की है तो भैया मैंने आपको क्लियर कर दिया है कि इसके एक्स वाले से तो कुछ लेना देना है नहीं, आपको सिर्फ और सिर्फ इसके वाई वाले लेंथ से ही लेना देना है। ठीक है, तो इसका वाई वाला लेंथ कितना है, कैपिटल एल के बराबर है। तो भैया हमें इस वायर का लेंथ पता है, that is your capital L. पहला पार्ट कहता है कि अगर बीटा जीरो हो गया, अगर बीटा जीरो हो गया यानी कि मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है। पहले पार्ट की बात करते हैं, ऑप्शन नंबर ए। सर अगर बीटा जीरो है तो आपका जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कांस्टेंट है बी नॉट के बराबर। और भैया अगर आपका कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड है, फील्ड आपका कांस्टेंट है, हमें पता है कि हमें ये वाली लेंथ को कंसिडर करना है, तो आपके पास लेंथ इतना है, आपका फील्ड इतना है और आपका वेलोसिटी जो है वो इस डायरेक्शन में है, है ना, तीनों आपको म्यूचुअली परपेंडिकुलर दिख रहा है। तो सर यहाँ पे जो आपका ईएमएफ इंड्यूस होगा वो सिंपली आपका बीवीएल हो जाएगा, so B naught V naught into this वाला लेंथ। तो ये तो आपको सिंपल बीवीएल होना चाहिए था, यहाँ पे तो हाफ बीवीएल लिखता है, यानी ये वाला ऑप्शन आपका पॉसिबल नहीं है। ओके सर, इसमें कहता है कि अगर बीटा मेरा टू हो जाए, अगर बीटा टू है यानी कि सर अच्छा अब मैग्नेटिक फील्ड जो है वो कांस्टेंट नहीं है, that is B naught one plus Y square divided by your L square K cap, यानी आपका वाई में फील्ड वेरी कर रहा है कंटिन्यूअसली, और जब कोई चीज कंटिन्यूअसली वेरी करती है तो वहां पे जनाब इंटीग्रेशन का सहारा लेना ही लेना पड़ता है। एक काम कीजिए, इसको यहां से छुपाइए एक बार के लिए, इन चीजों को यहां से एक बार के लिए हम हटा देते हैं। तो देखिएगा एलिमेंट आपको लेना पड़ेगा, है ना, वाई पे जाके dy length का हम एक छोटा सा सेगमेंट ले रहे हैं, वाई पे जाके dy length का हमने एक छोटा सा सेगमेंट लिया है वहां पे, और आपका ये जो सेगमेंट है इसमें कितना छोटा सा ईएमएफ इंड्यूस होगा, that is your, यहाँ पे ईएमएफ के लिए फाई का इस्तेमाल किया तो हम लोग भी यहाँ पे डी फाई लिख रहे हैं, potential difference across this this छोटू सा एलिमेंट। तो ये जो छोटू सा एलिमेंट है इसमें आपको कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा, बीवीएल। तो बी की जगह क्या लिखोगे, फील्ड एट वाई डिस्टेंस, तो ये तो आपको हो जाएगा B naught one plus your Y square upon L square. V तो आपका we not ही रहेगा, है ना, जा तो रहा है ये लोग we not से ही राइट साइड, और एल का मतलब है इस एलिमेंट का लेंथ, यानी कि वो आपको हो जाएगा डी वाई। हमें टोटल पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए तो हम इसको मारेंगे इंटीग्रेट, तो ये हो जाएगा delta phi is equal to, आप यहां से बी not और we not को बाहर निकाल देंगे, उसके बाद वन का इंटीग्रेशन आपको हो जाएगा वाई, और वाई स्क्वायर का हो जाएगा वाई क्यूब बाई three, ठीक है। लिमिट आपका हो जाएगा जीरो से लेके एल तक, क्योंकि यहां से यहां तक जाना है तो जीरो से लेके एल तक का लिमिट है। अच्छा, अब देखिएगा, अब अगर तुम ध्यान से देखोगे इसमें आपको सिर्फ डेटा को सब्स्टिट्यूट करना है। So this becomes your L plus L cube by L square, तो basically L by three. So this becomes how much? This becomes four B naught V naught L by three, and yes this is the option. So option number B is the correct one. C में देखिएगा, delta phi remains the same if the parabolic wire is replaced by a straight wire y is equal to x, जिसका लेंथ रूट टू एल है। ओके, तो हमसे कह रहा है कि भैया, हमसे कह रहा है कि आपका जो अब वायर है y is equal to x straight line पे वो लाई कर रहा है और इसका लेंथ जो है जनाब वो आपको रूट टू एल है, यानी कि ये एंगल अपने को सर 45 डिग्री दे रखा है। तो हमको तो इतना पता है ना कि इस डायगोनल लेंथ से फर्क नहीं पड़ता, इसका वाई एक्सिस में प्रोजेक्शन कितना है वो मेरे लिए इफेक्टिव वायर हो जाएगा। तो फिर से रूट टू एल का जो वाई में कंपोनेंट होगा वो आपको अगेन एल ही होने वाला है। और हमने देखा था कि अगर ये एल लेंथ है तो यहां पे भी तो एल ही लेंथ है, तो भैया जब लेंथ सेम रहा है तो आपका पोटेंशियल डिफरेंस भी सेम निकल के आएगा, which means option number C is the correct one. Delta phi is proportional to the length of wire projected on the Y axis. ये तो हम शुरुआत से ही बकबक करते आ रहे हैं हम लोग, तो ये भी आपका सही जवाब है, है ना। आप देखिए ना, आपके इस एल के प्रोपोर्शनली निकल के आने वाला है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ाते हैं। So B C D are the correct answer. ये देखिएगा, ये आपको सवाल आया 2019 का सवाल है, है ना, and one of the you know most easiest question है आपका ये। सवाल में आपसे कहता है, ध्यान से पढ़िएगा, न्यूमेरिकल टाइप है, और 10 centimetre long perfectly conducting wire PQ is given is moving with a velocity of 1 centimeter per second on a pair of horizontal rails of zero resistance. ये आपकी रॉड है, ये जिस रेल पे ट्रैवल कर रहा है वो रेल का रेजिस्टेंस जीरो है। ये रॉड की लेंथ आपको दे रखी है 10 सेंटीमीटर, ठीक है। One side of the rail is connected to an inductor of 1 milli henry, तो ये जो इंडक्टर है वो आपको जनाब 1 मिली हेनरी का है। ये रेजिस्टेंस आपको जनाब 1 ओम का है। जो मैग्नेटिक फील्ड है वो आपको जनाब 1 टेस्ला का है, perpendicular to the plane. If the key S is closed at a certain instant, आपने इसको जो है क्लोज कर दिया है, the current in the circuit after 1 millisecond is dash, जहां पे आपको इस एक्स को भरना है, ठीक है। Assume the velocity of wire PQ remains constant. तो ये आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। हमसे सवाल में कहता है कि भैया वायर का जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट मेंटेन की जा रही है।
अच्छा ठीक बात है। और e to the power minus one को बोलता है पॉइंट थ्री सेवन ले लो। देखिए हुआ क्या कि आपने जैसे ही इसको क्लोज किया, सर्किट आपका यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, ठीक है। देखिए पहले भी इस रॉड में मोशनल ईएमएफ तो था, इसमें एक ईएमएफ इंड्यूस हो चुका है, वो आप देख सकते हैं। फील्ड आपका इनटू the plane है, वेलोसिटी आपको राइट साइड है, ये आपका ऐसा है। तो आप जब we cross B करेंगे आपका थंब ऊपर की तरफ आएगा टुवर्ड्स पॉइंट पी, यानी कि इसमें जो आपको एक बैटरी हम दिखा सकते थे वो कुछ इस प्रकार से दिखा सकते थे E, and this is equal to B V L. Clear है एकदम। तो जैसे ही आपने स्विच को क्लोज किया, सर्किट क्लोज हो गया है, आपको यहां पे करंट जो है वो ग्रो करना शुरू हो जाएगा। अब हालांकि जो अभी हम डिस्कस करेंगे उसका सवाल के सोल्यूशन से कोई लेना देना नहीं, लेकिन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि भैया ये जो करंट फ्लो किया ना, ये जो करंट इसमें फ्लो कर रहा है, इस करंट के कारण इस रॉड पे आपको अब एक मैग्नेटिक फोर्स भी लगना शुरू हो जाएगा I L cross B के हिसाब से। तो जब आप एल क्रॉस बी करेंगे आपका थंब लेफ्ट साइड आएगा, यानी कि मैग्नेटिक फोर्स लेफ्ट साइड है। अगर, अगर हमको सवाल में ये नहीं बोलता कि भैया स्पीड कांस्टेंट है, तो इस मैग्नेटिक फोर्स के कारण इसका स्पीड समय के साथ डिक्रीज भी होता। कांस्टेंट है इसका मतलब है कि कोई एक्सटर्नल एजेंट इतना ही फोर्स लगा के नेट फोर्स इस सिस्टम पे जीरो मेंटेन कर रहा था, बट उससे हमें कोई लेना देना है नहीं। Just for the sake of you know clarity we have discussed this. The solution part is fairly simple. आपका ये एक you know L R circuit बन जाता है, आपके पास एक कांस्टेंट सोर्स ऑफ सप्लाई है। तो भैया एल आर सर्किट में आपका ग्रोथ ऑफ करंट कैसे लिखते हो? I naught one minus e to the power minus R T by L. ठीक बात है sir. Where I naught is how much? I naught is your E by R. So E की जगह हम यहां पे लिखेंगे B V L by R one minus e to the power minus R T by L. अब यहां पे जो है जनाब आपको बस डेटा को सब्स्टिट्यूट करना चाहिए। बी की वैल्यू वन है, ओके। वेलोसिटी की value one centimetre per second, ten to the power minus two. Length आपको टेन सेंटीमीटर है, यानी ten to the power minus one. Resistance मेरा वन है, वन माइनस, अच्छा अब यहां पे देखिएगा ये जो आर टी बाई एल है ये कितना है, इसको अलग से ही सॉल्व कर लेते हैं ना सर। ये आर टी बाई एल कितना है, आर, आर आपका वन है, टाइम कितना बोला है हमसे, वन मिली सेकेंड बाद कहानी पूछ रही है, तो ten to the power minus three, और एल भी आपका देखिए ten to the power minus three ही है। ये कट गया तो ये आपको बेसिकली सिर्फ वन आ रहा है, तो e to the power minus one यहां पे होगा। तो ये कितना हो गया है, ten to the power minus three, one minus this fellow is your point three seven, so this becomes point six seven into ten to the power minus three amperes. और यहां पे हमसे वही पूछा था, तो x की वैल्यू कितनी हो जाती है, पॉइंट सिक्स थ्री।
क्लियर है? चलिए let's see the next question. अगला सवाल आपका 2020 का है। ये आपको प्योर एक थियोरेटिकल, इवन इसका जो कॉन्सेप्ट है वो आपको एनसीईआरटी में भी मेंशन्ड है। सो यहाँ पे बेसिकली क्या हो रहा है कि आपके पास ये एक एल्यूमिनियम का डिस्क है। ये डिस्क आपका शुरुआत में रेस्ट पे था, लेकिन आप इसके ऊपर एक मैग्नेट को लेके इस एक्सिस के अबाउट you know rotate कर रहे हो, इस एक्सिस के अबाउट आप इस मैग्नेट को घुमा रहे हो। तो हमसे पूछता है कि इसके, इस मैग्नेट के घुमाने के कारण इस डिस्क पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, क्या वो डिस्क रोटेट करेगा in the direction opposite to the direction of magnet's motion या सेम डायरेक्शन में नहीं रोटेट करेगा, फलाना फलाना। ठीक है, अच्छा देखिएगा, अगर हम इस चित्र को थोड़ा सा और विस्तार पूर्वक बना के आपको समझाने का प्रयास करें, सो बेसिकली आपके पास ये रहा वो डिस्क और हम लोग इसका जो है एक्सिस भी बना देते हैं। यहाँ पे बेसिकली आपको लॉजिकली ही मूव करना है, आपको यहाँ पे लेंज लॉ का प्रयोग करना होगा कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। डीप में जाने के लिए तो यहाँ पे, पे आपको बेसिकली फिर मिनिएचर करंट्स फ्लो करते हैं, उतने डीप में हम लोग यहाँ पे जाएँगे नहीं। सो ये देखिएगा बेसिकली आपको हो क्या रहा है, ये रहा आपका वो मैग्नेट। ठीक है, मैग्नेट का हालाँकि ये नॉर्थ पोल है कि साउथ पोल उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ठीक है चलिए, ये आपका नॉर्थ पोल है। अब आपको भी पता है कि भैया ये नॉर्थ पोल है तो फील्ड लाइंस इससे जो है ऐसे निकल रही होगी बाहर, फील्ड लाइंस इससे आपको इस प्रकार से बाहर निकल रही होगी और आपको इस म-, इस, इस सरफेस को क्रॉस कर रही होगी। ठीक है, फील्ड लाइंस आपको ऐसे जा रही है। अच्छा, अब, अब मेरी बात को समझिएगा, जैसे ही आपका ये जो मैग्नेट है लेटर से इस डायरेक्शन में है ना, इस डायरेक्शन में आपको ये मैग्नेट को घुमाया जा रहा है, तो जैसे ही आपका ये मैग्नेट उधर मूव करने की कोशिश करता है, फिलहाल इस रीजन में आपको जो फ्लक्स भर भर के उस सरफेस को क्रॉस कर रहे थे, the moment this magnet tries to move in this anti clockwise sense, आपको यहां से फ्लक्स डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा। आपको समझ में आ गया है कि सर इस वाले रीजन से आपको फ्लक्स चेंज हो रहा है, फ्लक्स चेंज होगा, इसका मतलब है कि सर यहां पे आपको एक ईएमएफ इंड्यूस होगा। सो लेंज लॉ आपको सिंपली यही कहता है कि आपको जो ईएमएफ इंड्यूस होगा, it will get induced in such a way that it will try to oppose its cause. यानी कि जिसने यहां पे ईएमएफ को इंड्यूस करने की कोशिश की उसको वो अपोज करेगा। तो यहां पे ईएमएफ क्यों इंड्यूस हो रहा था? क्योंकि आपका ये मैग्नेट इधर भागना चाह रहा था। तो आपके लेंज लॉ के मुताबिक यहां पे आपको जो भी करंट फ्लो कर रहा होगा, miniature currents and whatever, that will basically try to stop the magnet from moving in the anti-clockwise sense, right? So this region will attract the magnet in this direction and इसके रिएक्शन में, एक्शन रिएक्शन पेयर, इसके रिएक्शन में this magnet will apply a force on this surface in this particular direction. तो आप देख सकते हैं ये जो आपका फोर्स है इसके टॉर्क के वजह से अबाउट दिस पर्टिकुलर एक्सिस आपका ये जो डिस्क है वो भी ऐसे घूमना शुरू करेगा, यानी कि आपका डिस्क भी उसी सेंस में घूमेगा जिस सेंस में आपका ये मैग्नेट घूम रहा था। ठीक है, तो ये हमने इसको इस तरीके से आपको समझाने की कोशिश की है, rotate in the same direction as the direction of the magnet's motion, right. चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हम लोग यहाँ पे अपने अगले प्रश्न की, question number five. Okay, so this is, uh, uh, ये एक ऐसा सवाल है जो कि अगर एग्जाम में आपके सामने आ जाता है तो, uh, रिकमेंडेड रहेगा कि आप इसको सबसे आखिरी में ही अटैक करें, है ना। 2020 का सवाल है, वन ऑफ दी, uh, एक, एक ऐसा साल जहां पे आपको बच्चों को फिजिक्स काफी तकलीफ दी थी। सवाल में आपसे क्या कहता है, आपके पास यहाँ पे एक एल आर सर्किट है, ठीक है, ये आपका वोल्टेज 5 वोल्ट है, यहाँ पे भी आपके पास एक एल आर है, वोल्टेज 20 वोल्ट, ठीक है। इन दोनों ही इंडक्टर का हमें सेल्फ इंडक्टेंस दिया हुआ है और इन दोनों के बीच का हमको म्यूचुअल इंडक्टेंस दिया है। सर ये म्यूचुअल इंडक्टेंस क्या होता था? म्यूचुअल इंडक्टेंस होता था कि भैया इन दोनों का फ्लक्स आपस में इंटरलिंक्ड है, ठीक है। आप याद कीजिए कि अगर आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक इंडक्टर कॉइल अगर होता है, इसमें अगर आपको करंट ग्रो करने की कोशिश कर रहा होता है तो ये इंडक्टर के अक्रॉस आपको एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है, that will try to oppose this current's growth, right. So basically इस वाले इंडक्टर के थ्रू जब करंट चेंज होता है तो ये अपना ही ईएमएफ इंड्यूस कर लेता है। ये होता था सेल्फ इंडक्टेंस के वजह से। लेकिन मान लीजिए, मान लीजिए, मान लीजिए कि अगर इसके बाजू में एक और इंडक्टर कॉइल है और इसमें आपको लेटर से करंट चेंज हो रहा है, तो इसके अंदर जो भी आपको फील्ड लाइंस होगा, अगर ये फील्ड लाइंस इस वाले इंडक्टर के साथ भी लिंक्ड है तो इसके करंट चेंज के कारण इस वाले इंडक्टर में आपको ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो दूसरे के कारण जब खुद में कुछ होता था तो उसको हम कहते थे, वो होता था आपको म्यूचुअल इंडक्टेंस के कारण। समझ में आई मेरी बात? अच्छा सर, यहां पे आपको जब ईएमएफ इंड्यूस होता था सेल्फ इंडक्टेंस के कारण, तो that EMF was magnitude was given by L D I by D T, और अगर इसके कारण यहां पे आपको ईएमएफ इंड्यूस हो रहा था तो वो होता था आपको एम, इसमें अगर करंट I one है तो M D I one by D T due to the mutual inductance. Clear है एकदम? इस सवाल में जो बच्चों को कंफ्यूजन रहा, या फिर अगर आप इसका सोल्यूशन भी यहां वहां देखेंगे तो आपको इसका दो आंसर की दिखाई देगा, एक दिखाई देगा आपको 55 और एक आपको दिखाई देगा प्रॉब्लली शायद 35। तो सर ये हालांकि एडवांस ने इसका आंसर 55 ही दिया है और बच्चों को भी 55 ही लाना चाहिए था, बट स्टिल सर ये कंफ्यूजन क्यों है? तो वो इसलिए है क्योंकि सवाल में बहुत क्लियरली ये नहीं मेंशन किया गया है कि भैया आपका जो ये वाइंडिंग्स है उस वाइंडिंग का ओरिएंटेशन कैसा है, क्योंकि इसके ऊपर भी आपका लिंक जो होता है वो डिपेंड कर जाता है।
कैसे सर, सर समझ भी नहीं आया। देखिएगा इस सवाल को देखिए, हम लोग सॉल्व तो करेंगे ही, लेकिन कुछ दो तीन बातों को यहाँ पे समझ लेना ज़्यादा ज़रूरी है उससे पहले कि हम लोग इसके सोल्यूशन में कूद जाए। देखिएगा वाइंडिंग से कैसे फर्क पड़ता है। एक मैं आपको वाइंडिंग यहाँ पे करके दिखा रहा हूँ ऐसे, एक मैं आपको वाइंडिंग यहाँ पे करके दिखा रहा हूँ इस प्रकार से, देखिएगा एकदम, this is one sort of winding, और एक वाइंडिंग मैंने आपको करके दिखाई ऐसे, राइट। सर दोनों तो देखने में एक जैसा लग रहा है, क्या बात कर रहे हो सर, दोनों सर देखने में सेम टू सेम लगता है। जनाब अगर इस वाले में आपको करंट I flow कर रहा है तो क्या आप बता नहीं सकते कि इस, इस इंडक्टर के अंदर या फिर इस सोलेनॉइड के अंदर आपको फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, right? Right hand thumb rule. तो आपको यहां पे दिखना चाहिए कि सर इसमें आपको फील्ड का जो डायरेक्शन है अंदर में बी लेफ्ट साइड होगा। यहां पे अगर हम करंट I flow कराएंगे तो आपको करंट I ऐसे फ्लो कर रहा है नीचे की तरफ, तो यहां पे आपका फील्ड देखिए राइट साइड है। तो भैया वाइंडिंग आपने कैसे करी है उस पे फील्ड का डायरेक्शन देखिए पूरा का पूरा रिवर्स हो गया है, जिस कारण से, जिस कारण से कभी-कभी हमारा म्यूचुअल इंडक्टेंस का जो M D I by D T होता है, कभी-कभी वो प्लस साइन के साथ आता है, कभी-कभी वो आपको नेगेटिव साइन के साथ आता है, ठीक है। तो यही यहाँ पे बस कंफ्यूजन था, जिस कारण से आपका एक आंसर 55 हो सकता है, एक आंसर आपका 35 हो सकता है। बट नेवरदलेस चलिए हम लोग इसको अब, अ, सॉल्व करना शुरू करते हैं। सो बेसिकली क्या किया हमने यहाँ पे, after both the switches are closed simultaneously, the total work done, the total work done by the battery against the, against the induced EMF in the inductor by the time, देखिए यहाँ पे शब्द का प्रयोग किया गया है against the induced EMF in the inductor by the time the current reaches their steady state values is dash millijoules. सबसे पहले तो ये पता कर लो कि भैया आपने जब, ठीक है आपने इसको क्लोज वोज तो कर दिया है, स्टेडी स्टेट कंडीशन में इस वाले लूप में आपको कितना करंट फ्लो कर रहा होगा। सिंपल सी बात है भैया, स्टेडी स्टेट कंडीशन में यहां पे आपको हम लोग इसमें, आ, I one current है ना, तो स्टेडी स्टेट कंडीशन में I one current क्या हो जाएगा, this inductor will behave as a plane wire, सब इंडक्टेंस म्यूचुअल इंडक्टेंस सब गए आपका अब साइड में, सिंपल एक रेजिस्टेंस है, एक बैटरी है, तो V by are यानी कि 1 एम्पियर। और स्टेडी स्टेट कंडीशन में इसमें जो आपको करंट फ्लो कर रहा होगा वो आपको कर रहा होगा जनाब ट्वेंटी बाई टेन यानी कि 2 एम्पियर। तो हमसे कहता है कि जब तक स्टेडी स्टेट करंट, अ, अ, अचीव हुआ तब तक बैटरी ने कितना वर्क डन किया होगा against the induced EMF. Sir इसका क्या मतलब हुआ? भैया बैटरी को है ना काम करना पड़ता है, तभी आपका इंडक्टर में एनर्जी स्टोर होता था हाफ एल आई स्क्वायर, लेकिन यहां पे सिर्फ हाफ एल आई स्क्वायर अब नहीं होगा क्योंकि अब आपका यहां पे एम का फैक्टर भी आने वाला है। तो बात को समझते हैं, होता क्या है कि जब आपका यहां पे करंट धीरे धीरे यहां पे ग्रो करना शुरू करता है तब आपको इस इंडक्टर के अक्रॉस ईएमएफ भी इंड्यूस होता है, ठीक है।
अच्छा, एक काम करते हैं, यहाँ पे जो L one ten milli henry है और ये जो L two twenty milli henry है, इसको एक बार मिटाते हैं, है ना, इसको कहीं साइड लिख दो। ये आपका जनाब टेन मिली हेनरी है और ये आपका ट्वेंटी मिली हेनरी है। तो हो क्या रहा है आपको, जब यहाँ पे, यहाँ पे करंट आपका ऊपर की तरफ जा रहा है तो इसके अंदर आपको एक ईएमएफ इंड्यूस होगा which will try to oppose this current growth. तो जो आपका बैटरी का ओरिएंटेशन होगा, जो यहाँ पे इंड्यूस्ड बैटरी होएगी, वो आपको हमको ऐसे दिखाना चाहिए। This fellow is what? This fellow is your L one D I one by D T, ठीक है, D I one by D T. उसी प्रकार यहां पे भी अगर तुम ध्यान से देखोगे तो आपका करंट जो है वो आई टू इस प्रकार से फ्लो कर रहा है, यहां पे आपको करंट ग्रो करना चाह रहा है, तो यहां पे भी आपको इस प्रकार से ईएमएफ इसमें इंड्यूस हुआ होगा, that is your L two D I two by D T, ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा अभी और भी है कुछ। क्या है सर? भैया अब आपका आता है यहां पे म्यूचुअल इंडक्टेंस, यानी कि इसका जो आपको फ्लक्स है, इसका जो आपको फ्लक्स होगा, इसमें आपको करंट फ्लो कर रहा है, इसका फ्लक्स इसके साथ आपको लिंक्ड रहेगा। जो आपको फील्ड लाइंस होता है एक सोलेनॉइड में, वो तो आपको भैया ऐसे होता है ना, ऐसे होता है आपको, यानी कि आपका जो यहाँ पे फील्ड लाइंस होगा वो इसके साथ भी आपको एसोसिएटेड है, और एम की वैल्यू हमको दे रखी है फाइव मिली हेनरी, ठीक है। यानी यहां पे आपको L one D I one D T के साथ साथ एक और टर्म हमको लिखना पड़ेगा, that is your M. इसमें जो आपको ईएमएफ इंड्यूस होगा वो इस वाले करंट के चेंज होने के कारण हो रहा है, तो हमें यहां लिखना चाहिए था D I two by D T plus में, और यहां पे प्लस इसमें जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो इस I one के चेंज होने के कारण हो रहा है, तो हमको यहां लिखना चाहिए था M D I one by D T, ठीक है। ये दोनों ही हमारा यहां पे सपोर्टिव में है, राइट, क्योंकि बैटरी इन दोनों ईएमएफ के अगेंस्ट वर्क डन कर रहा है यहाँ पे। तो यही था कि वाइंडिंग का आपको कैसा है, तो यहाँ पे जब कुछ नहीं मेंशन किया जा रहा हो आपको सवाल में, तो आप यहाँ पे दोनों को you know same polarity में कंसिडर कीजिए, ठीक है। सो बेसिकली म्यूचुअल इंडक्टेंस भी आपको इस करंट के ग्रोथ को अपोज कर रहा होगा। अच्छा, अब हमको यहां पे समझ में आ गया कि भैया इस इंडक्टर के अक्रॉस आपको ईएमएफ इंड्यूस कितना है। सो बेसिकली जब करंट I one इसके थ्रू ग्रो कर रहा होगा तो बैटरी यहां पे बेसिकली कितना वर्क डन कर रहा है। तो यहां पे देखिएगा भैया, आपको जो इस वाले में, इस वाले में आपको जो बैटरी छोटा सा वर्क डन कर रहा होगा, that is ये जो भी आपका ईएमएफ है, that is your M D I two upon D T plus your L one D I one by D T, ये आपका ईएमएफ है, राइट। ईएमएफ इनटू करंट अगर आप करोगे तो ये आपको पावर हुआ, multiplied by D T time में कितना वर्क डन किया होगा, तो डीडब्ल्यू वर्क डन किया होगा।
ठीक है, ये हुआ है इसके अंदर वर्क डन। अब इसमें कितना वर्क डन हुआ होगा, प्लस इसका EMF that is your L two D I two by D T plus M D I one by D T EMF into current multiplied by D T. तो हमने देखा कि डी टी टाइम में दोनों बैटरी ने कितना वर्क डन करा है। ठीक है, सो ये कहीं ना कहीं एनर्जी स्टोर्ड भी हमको निकल के आ रहा है उस इंडक्टर्स में। आपको टोटल वर्क डन चाहिए होगा तो हमें इसे इंटीग्रेट करना होगा, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा डी टी डी टी को आपको यहाँ से कट करके निकाल लेना चाहिए। डी टी डी टी जो टर्म है हमारा यहाँ से कट करके निकल जाता है। अगर तुम ध्यान से देखोगे तो यह आपको आ जाएगा L one I one D I one, समझिएगा L one I one D I one plus L two I two D I two, तो L two I two D I two plus यहां पे आपका एम डी आई टू और ये I one है ना, so M I one D I two plus और यहां पे आपका आ रहा है M I two D I one. So this is your total work done, जिसके लिए आपको इसको इंटीग्रेट करना चाहिए। ठीक है, देखिए इसको इंटीग्रेट करेंगे तो आपको यहां पे आएगा half L one I one का स्क्वायर, और हम इसे इंटीग्रेट कहां से कहां तक कर रहे हैं, जीरो से लेके आपका जो स्टेडी स्टेट करंट था, राइट। अब जो ये I one है मेरा बेसिकली स्टेडी स्टेट करंट है, so half L I L I one square plus your half L two I two का स्क्वायर। तो ये देखिए आपका इंडक्टर का एनर्जी स्टोर आ गया है एल के फॉर्मूले के हिसाब से। यहां पे जब आप इसको इंटीग्रेट करोगे तो भैया तुम अगर ध्यान से देखोगे एम को तो रहने दो, I one D I two plus I two D I one can be written as D I one I two, differential of I one I two. ठीक है, अच्छा ये तो आता है समझ में ना, क्योंकि I one I to अब आपका हो गया प्रोडक्ट रूल के हिसाब से, आपको इसको सेपरेट करना पड़ता तो ये आपको यही आ जाता घूम फिर के। सो, अब देखिएगा, अब आप यहां से ना चीजों को हटाइए, because आपका जो है रिक्वायर्ड इक्वेशन जो है मेरा वो बस आ ही गया समझिए। तो अगर हम ध्यान से देखें तो मेरा जो यहाँ पे वर्क डन निकल के आ रहा है that is equal to your half L one I one का square, that is plus your half L two I two का square plus this becomes your M into D I one I two का इंटीग्रेशन I one I to ही हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बच्चा वैल्यूज को सब्सटीट्यूट करना है। So if we do that what we can see is this is your half L one की वैल्यू मेरे को निकल के आई थी कितना, this is your ten milli henry. तो एक काम कीजिए इसको टेन ही रहने दो क्योंकि आंसर मेरे को मिली में ही देना है। I one की वैल्यू वन थी तो ये आपको बेसिकली वन ही रहने वाला है, प्लस हाफ एल टू की वैल्यू ट्वेंटी है और आई टू की वैल्यू टू है तो ये आपको फोर हो जाएगा। एम की वैल्यू फाइव है, वन इंटू टू, तो यहां से ये निकल के आ रहा है फाइव, ये आपको निकल के आ रहा है फोर्टी प्लस ये आपको टेन निकल के आ रहा है। आप देखिए ये आपको निकल के आ रहा है पचपन मिली जूल्स, राइट। और वो जो थर्टी फाइव कैसे आता, अगर यहां पे प्लस की जगह आप माइनस डाल देते हैं, है ना। यहाँ पे अगर ये दोनों अगर माइनस माइनस होता तो आपका आंसर ये वाला 35 आ जाता था, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 5। अब हम लोग चलिए यहाँ पे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की। क्वेश्चन नंबर 6 को अगर तुम ध्यान से देखोगे तो ये जो आपका वैरायटी है ये आपको, अ, वैसा ही है जो हमने क्वेश्चन नंबर 2 अभी अभी सॉल्व किया था कुछ देर पहले। इस सवाल में 2021 का सवाल है, हालाँकि यहाँ पे भी छोटा सा एक, अ, कंट्रोवर्सी उसके हम लोग पे हम लोग यहाँ पे बातचीत करेंगे। इस सवाल में आपसे कहता है कि आपके पास भैया ऐसा रेल्स है, ये आपका रॉड है या फिर आपका जो वायर है वो ऊपर जा रहा है विद अ वेलोसिटी we. यहाँ पे आपको एक इनफाइनाइट करंट कैरिंग वायर है जिसमें करंट ऊपर की तरफ फ्लो कर रहा है। इस, इस प्राणी का एक ही काम है, आपको ये बताना कि इसके कारण राइट साइड में आपको into the plane magnetic field है, जो आपको, आप इस वायर से जब दूर जाएँगे तो ये फील्ड की वैल्यू आपको चेंज करती जाएगी, right, mu naught I two pi R या two pi x, whatever you take it. Okay sir, उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए एक क्लोज्ड पाथ भी बन जाता है, यहाँ पे रेजिस्टेंस आर है, यहाँ पे आपको सी नॉट कैपेसिटेंस है। ये जो वायर है इसमें आपको करंट 2 एम्पियर फ्लो कर रहा है। और क्या क्या दिया है, semi circular conducting rod is placed besides, uh, two conducting parallel rails of negligible resistance. Both the rails are parallel to the wires. The wire and the rod and the rail lie in the same horizontal plane. Uh, blah blah blah. At t equals to 0, the rod starts moving on the rail with a speed of five, uh, 3 meters per second. तो आपको जो ये सिस्टम है वो ऊपर जा रहा है 3 मीटर्स पर सेकेंड की स्पीड से। इस सवाल का जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि इसका आंसर तभी आएगा जब आप ये मान के चलेंगे कि ये स्पीड हमेशा कांस्टेंट रहने वाली है, और आपको यही मान के इसको सॉल्व करना पड़ेगा, अदरवाइज आपका आंसर इसमें आप ला नहीं पाएँगे। गड़बड़ी ये है कि इनको सवाल में ये क्लियरली मेंशन कर देना चाहिए था कि इसका स्पीड हमेशा कांस्टेंट रहने वाला है, क्योंकि अगर इसमें जैसे ही आपको ये ऊपर मूव करना शुरू करेगा इसमें आपको एक ईएमएफ इंड्यूस होगा, इसमें आपको करंट फ्लो करना शुरू कर देगा। भैया आपको पता है कि करंट फ्लो करेगा इसमें, राइट। एक बार ही देख लेते हैं कि इसमें करंट किस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। वेलोसिटी जो है वो ऊपर की तरफ है, वायर की वजह से फील्ड आपको इनटू the plane है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो आपको कुछ ऐसा इंड्यूस होगा, यानी कि सर्किट में करंट आपको ऐसा जाएगा। आपको पता है कि एक करंट कैरिंग इस वायर की वजह से इस पे आपको मैग्नेटिक फोर्स लगेगा और I L cross B के हिसाब से फोर्स आपको नीचे की तरफ लगेगा, तो ये फोर्स इस स्पीड को कंटिन्यूसली चेंज कर रहा होगा ना। ऐसे केस में जो सवाल आपसे पूछ रहा है वो फिर सॉल्व करना अति मुश्किल हो जाएगा। एट the same time आपको सवाल में रॉड का मास भी नहीं मेंशन्ड है, तो ये थोड़ा सा यहाँ पे एक, अ, बच्चों के मन में कंफ्यूजन रहा होगा अगर आपने यहाँ वहाँ कहीं सोल्यूशन देखा है, क्योंकि इसके बारे में बहुत कम लोगों ने कभी जिक्र भी किया होगा कि ऐसा कुछ है। लोग आते हैं फट से, अच्छा 3 है, सॉल्व करके निकल गए चुपके से। बच्चा पूछता रह जाता है कि sir what, what about that magnetic force. तो ये एक यहाँ पे है। लेकिन अगर एग्जाम में ऐसा कुछ आप देखते हैं, क्योंकि सवाल में आपको मास मेंशन ही नहीं है, तो मान लीजिएगा कि आपको कांस्टेंट स्पीड के साथ इसको सॉल्व करना था।
उसके बाद आपको जो अप्रोच है वो बिल्कुल आपको वैसा ही है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये आपका जो दो एंड्स है, एंड्स ए एंड बी, इस वाले शेप पे ईएमएफ इंड्यूस पता करने से बेहतर होगा कि हम इस वाले इन ए और बी को आपस में चुपचाप से जोड़ दें। आप ऊपर वाले से पता करें ईएमएफ इंड्यूस या इससे पता करें, आपको रिजल्ट सेम ही निकल के आने वाला है। लॉजिक बिल्कुल वही है। आप यहाँ पे चाहो तो एक डीएल एलिमेंट ले सकते हो और फिर आप उस पर देख सकते हो कि इस डीएल एलिमेंट का जो डीएक्स कंपोनेंट होगा उसमें ही ईएमएफ इंड्यूस होगा, डीवाई कंपोनेंट में ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। ठीक है, तो जो हॉरिजॉन्टल है ना उसी में ही आपको होगा। तो हमने इस पूरे वायर का एक्स एक्सिस में प्रोजेक्शन ले लिया, हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन लिया है। The moment you understand this thing, उसके बाद क्या है कि आप इस जो कर्व शेप है, अरे क-, काला कलर कहाँ गया, ये जो आपका कर्व शेप है आप इसको यहाँ से चुपचाप शांति से हटा सकते हो, है ना। इसको यहाँ से हटा दीजिए, इसका कोई काम है नहीं ऐसे भी। अब आपने को पता करना है कि भैया इस वाले रॉड में ईएमएफ इंड्यूस कितना होगा, तो again go for the method of integration. आप यहाँ से, है ना, इस इनफाइनाइट वायर को हमने रेफरेंस लिया है, एक्स पे जाके डीएक्स लेंथ का आप चुपचाप यहाँ पे एक एलिमेंट उठा लो। एक्स पे जाके डीएक्स लेंथ का हमने यहाँ पे एक ये वाला देखिए एलिमेंट उठाया है। इस एलिमेंट की वेलोसिटी भी जनाब आपको v होगी। इस एलिमेंट में आपको जो छोटा सा ईएमएफ इंड्यूस होगा that is equal to B L V. तो बी क्या लिखोगे, इस करंट कैरिंग वायर की वजह से एक्स दूरी पे, अ, बी कितना हो जाएगा, तो mu naught I divided by two pi X. So B L की जगह डी एक्स लिखोगे, इसका length and velocity. Total EMF चाहिए इस येलो वाले वायर में, तो आप इसे इंटीग्रेट करेंगे, लिमिट कहां से कहां तक, तो भैया ये आपको वायर वन सेंटीमीटर पे शुरू हो रही है और चार पे खत्म हो रही है, तो लिमिट वन से लेके फोर तक, ठीक है। तो very carefully mu naught I V divided by two pi d x by x का integration log x, limit put करोगे तो लॉग फोर आ जाएगा, सेंटीमीटर सेंटीमीटर आपको डिवीजन में है, है ना, लॉग फोर बाई वन था तो सेंटीमीटर का काम खत्म हो गया है। लॉग फोर का मतलब है two log two, so this fellow is nothing but your two log two, right. So two से टू आपका यहाँ पे मर जाने वाला है। म्यू नॉट की वैल्यू आपको होती है four pi into ten to the power minus seven. Current जो फ्लो कर रहा है वो आपको टू फ्लो कर रहा है। वेलोसिटी जो है वो हमको सवाल में दे रखा था ना, कहाँ गया, कहाँ गया, three metres per second, that is your three metres per second. Log two is also mentioned as point seven, this is your point seven divided by pi. Clear है? तो यहाँ पे आपका बच्चा पाई से पाई जो है वो मर जाने वाला है। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं ये आपको कितना हो जाएगा, तीन दो छः, six four, twenty four, this is your twenty four multiplied by seven multiplied by ten to the power minus eight volts.
ठीक है। अच्छा, तो ये मेरे पास अभी आ गया है ईएमएफ इंड्यूस। अब, अब इन सभी चीजों को आप यहां से हटा सकते हैं। सो बेसिकली क्या हो गया है, अब आपका उस रॉड में ना एक कांस्टेंट ईएमएफ डेवलप होना शुरू हो गया है। क्यों हमने कांस्टेंट बोला है? क्योंकि हमने भैया इसकी वेलोसिटी को कांस्टेंट माना है, तभी हम इस सवाल में यहां तक पहुंच पाएंगे। अब इनको यहां से हटाइए। सो बेसिकली, बेसिकली हमको अब क्या समझ में आ रहा है कि भैया हम जो है ना, हम लोग जो है यहाँ पे उस रॉड में एक ईएमएफ अज्यूम कर सकते थे ऐसा। तो ये तो बेसिकली आपका अब एक आरसी सर्किट हो गया है, दिख रहा है, ये आपका एक आरसी सर्किट है, ईएमएफ, आर और सी। तो एक आरसी सर्किट में मैक्सिमम करंट और मैक्सिमम चार्ज कब होता है? At t equals to zero RC circuit में capacitor behaves as a straight wire, एक स्ट्रेट वायर की तरह ये बिहेव करता है और सर्किट में करंट मैक्सिमम होता है। तो करंट मैक्सिमम होगा at t equals to zero जब आपको सिंपली ई बाई are हो जाता है maximum current, E by R. E की वैल्यू मेरे पास लिखी हुई है twenty four into seven into ten to the power minus eight और आर की वैल्यू कितनी है जनाब, वन पॉइंट फोर है। तो सेवन को इससे कट किया तो ये आपको हो जाएगा पॉइंट टू, क्लियर है। और ये आपको हो रहा है twelve into ten to the power minus seven, यानी कि one point two into ten to the power minus six. क्या ये ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर ए में है, ठीक है। अच्छा सर, करंट मैक्सिमम आ गया, अब क्या सर, मैक्सिमम चार्ज होता है आपका स्टेडी स्टेट पे, तो वो होगा आपको टी टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे, आपको जो मैक्सिमम चार्ज होता है वो सिंपली आपको सी इंटू we हो जाता है। सी की वैल्यू कितनी है? फाइव माइक्रोफैरड, फाइव माइक्रोफैरड, और ई की वैल्यू आपको twenty four into seven, twenty four into seven into ten to the power minus eight है। अच्छा, नाउ अब क्या बात, अब आपको बस इसको सॉल्व भी तो करना है, है ना। Look care very very carefully, आपका ये फाइव इंटू ट्वेंटी फोर हो जाता है one twenty, so one twenty into seven into ten to the power minus fourteen, ये आपको हो जाएगा eighty four into ten to the power minus thirteen, यानी कि eight point four into ten to the power minus twelve. That is your option number C. Clear है एकदम? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये अपना क्वेश्चन नंबर सेवन और एट है। बेसिकली आपको एक पैराग्राफ टाइप क्वेश्चन था, ठीक है, ये आपको उसकी कहानी है पैराग्राफ की, और इसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको दो सवाल पूछा गया है। पहले आप इस पैराग्राफ को देख लीजिए, समझ लीजिए। इसमें आपको कहता है कि भैया आपके पास एक special metal S that conducts electricity without any resistance, ठीक है। इस मटेरियल का इस्तेमाल करके आपको ये एक सर्कुलर लूप बनाया गया है छोटा सा, जिसका रेडियस आपको स्मॉल ए है। इसके एक्सेस पे आपके पास यहां पे एक शॉर्ट मैग्नेट है जिसका मैग्नेटिक मोमेंट आपको एम वेक्टर हमको प्रश्न में दे रखा है, ठीक है।
कहता है a closed wire loop made of S does not allow any change in flux through itself by inducing a suitable current to generate a compensating flux. मतलब है कि जब आप इस मैग्नेटिक को या फिर मैग्नेटिक मोमेंट को आप इसके पास लेके आते हैं तो भैया सपोज कीजिए ये मैग्नेट आपको पहले कहीं दूर था, आपने इसको नजदीक ले आया, तो इसका मतलब है कि इसका जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होगा वो इस सर्कुलर लूप से आपको चेंज हो रहा होगा। तो जब इस लूप से आपको फ्लक्स चेंज हो रहा था तो ये अपने अंदर एक करंट इंड्यूस कर लेता है और इस तरीके से इंड्यूस करता है कि पूरा का पूरा फ्लक्स को ये कॉम्पनसेट कर जाता है। क्लियर है? अच्छा, The induced current in the loop cannot decay due to its zero resistance. This current gives rise to a magnetic moment which in turn repels the source of magnetic field or flux. तो इसके अंदर एक करंट इंड्यूस हो जाता है और आप सभी को पता होना चाहिए कि अगर आपके पास एक स्मॉल लूप है जिसमें आपको लेटेस्ट से I current flow कर रहा है तो इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा, अगर हमने करंट का डायरेक्शन सपोज कीजिए ऐसे बनाया है तो आपका जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा वो इस डायरेक्शन में होगा। ठीक है, सो हमसे कहता है कि ये जो इंड्यूस्ड करंट के कारण ये जो मैग्नेटिक मोमेंट की तरह बिहेव कर रहा है, this will repel this other magnet जिसके कारण इसके अंदर करंट इंड्यूस हुआ था। Consider such a loop of radius A with its center at the origin. A magnetic dipole of moment M is brought along the axis of this loop from infinity. इस चीज को इन्फिनिटी से लाकर इस एक्सिस पे लाया गया है, uh, to a point at a distance small r which is much much more than small a. ये r की वैल्यू इससे बहुत ज्यादा बड़ी है आपको from the center of the loop with its north pole facing the loop. तो ये बेसिकली नॉर्थ पोल है, ये आपको साउथ पोल है उस मैग्नेट का। हमको सवाल में ये भी इंफॉर्मेशन दे दिया गया है, हालांकि ये नहीं भी देता तो आपको पता होना चाहिए था, the magnitude of magnetic field of a dipole M at a point on its axis at r distance is this much. भले आपके पास एक छोटा सा मैग्नेट हो जिसका मैग्नेटिक मोमेंट एम हो, या फिर आपके पास एक करंट कैरिंग लूप हो, एक, एक स्मॉल करंट कैरिंग लूप हो जिसका करंट का डायरेक्शन सपोज कीजिए ऐसा है, तो ये भी आपको एक मैग्नेटिक मोमेंट की तरह बिहेव कर रहा है। तो इन दोनों के ही वजह से आर डिस्टेंस पे, इन दोनों के ही वजह से आर डिस्टेंस पे जो फील्ड यहां पे होगा that is given by mu naught M divided by two pi r cube. इसके वजह से भी आपको यही फॉर्मूला हमें इस्तेमाल करने बोल रहा है, हालांकि आप इसको चाहते तो डिराइव भी कर सकते थे। इस केस में आपका जो एम होगा वो हो जाएगा करंट इनटू एरिया, जो भी इस लूप का आपका सरफेस एरिया होता है। ठीक है, तो ये इंफॉर्मेशन हमको यहाँ पे दे रखी है।
और क्या दिया है? The magnitude of the force between two magnetic, uh, magnetic dipoles with M1 M2 separated by a distance r on the common axis with the north poles facing each other is this much. अगर आपके पास ये एक डाइपोल मोमेंट m हो गया है, ये आपका m2 है, तो दोनों के बीच में जो आपको फोर्स ऑफ इंटरैक्शन होगा उसका हमें यहाँ पे फॉर्मूला दे रखा है। Where K is a constant of appropriate dimensions, the direction of this force is along the line joining the two dipoles, तो इसी के लाइन के अलोंग आपको फोर्स होगा। ठीक है सर, तो इतनी हमको सर यहाँ पे कहानी क्वेश्चन में मेंशन्ड है। इंपॉर्टेंट है आपको ये वाला फॉर्मूला जो यहाँ पे मेंशन्ड है। ठीक है, mu naught I mu naught two pi M upon R cube. तो चलिए यहाँ पे हम लोग इसके पहले इस प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अभी अभी हमने देखा जो आपका फील्ड था that is mu naught by two pi M divided by R cube. When the dipole M is placed at a distance r from the center of the loop, the current induced in the loop will be proportional to what? आप इस डाइपोल को जब इंफिनिटी से r distance पे लेके आए तो हमसे पूछता है कि इसमें आपको कितना करंट इंड्यूस हुआ होगा। जाहिर सी बात है ये आपको नॉर्थ पोल है, ये आपको साउथ पोल है, तो इसके कारण जो आपको फील्ड रहा होगा, जो आपको फील्ड रहा होगा इस लूप के थ्रू, वो आपको इस डायरेक्शन में रहा होगा। अब, अब क्योंकि, क्योंकि आपका ये आर इतना ज्यादा बड़ा है, right, as compare to the small a, हम ऐसा अज्यूम कर सकते हैं कि इसके कारण इसके एक्सिस पे, इस पॉइंट पे, इस मैग्नेट के कारण जहां पे जो फील्ड होगा हम उस पूरे फील्ड को इस लूप के थ्रू यूनिफॉर्म ऐसा अज्यूम कर सकते हैं फिर। ठीक है, यही पर्पस था इस आर को much much more than small a देने का। ठीक है सर, और देखिए तो हमको सर इतना पता चल गया है कि भैया ठीक है, इसके कारण जो यहाँ पे आपको, आ, फ्लक्स था वो हम निकाल सकते हैं। वो क्या है sir? That flux is equal to, that flux is equal to, इसके कारण यहाँ पे फील्ड कितना है, हमारे पास यही फॉर्मूला है, that is your mu naught divided by two pi M by R cube multiplied by इसका जो भी एरिया होगा that is equal to your pi A square. अब हमको क्वेश्चन में ये कहा गया था कि भैया इसके अंदर जो करंट इंड्यूस होगा, पहली बात इसमें करंट इंड्यूस का डायरेक्शन कैसे डिसाइड करेंगे? आप जब इसको you know infinity से नजदीक लेके आ रहे थे इसमें, यानी कि इसके थ्रू आपको फील्ड इंक्रीज कर रहा है, इसके थ्रू आपको फ्लक्स इंक्रीज कर रहा था, तो इसमें करंट इस तरीके से इंड्यूस होगा which will try to oppose it, right. तो इसमें करंट आपको कुछ इस प्रकार से इंड्यूस होना चाहिए, ऐसा करंट इंड्यूस होना चाहिए ताकि इसके अंदर जो फील्ड पैदा हो वो आपको इस डायरेक्शन में पैदा हो। क्लियर है सर? अब आपको ये सवाल में बता दिया गया था कि करंट इस तरीके से इंड्यूस होगा ताकि वो पूरे के पूरे फ्लक्स को कॉम्पनसेट कर जाए, it doesn't allow any change in the flux. तो भैया इसके कारण अगर फ्लक्स इतना था तो ये अपना खुद का करंट ऐसा पैदा करेगा ताकि आपको इस इस करंट का जो फ्लक्स होगा राइट साइड वो एग्जैक्टली इसके बराबर हो जाए। तो हमको यहाँ पे दिख रहा है कि sir this is mu naught divided by two pi, this is m by r cube pi a square, this is equal to flux due to this current. और इस करंट के कारण इस लूप के थ्रू जो आपको मैग्नेटिक फील्ड है that is your mu naught I divided by two into R. ठीक है, पता है हमें कि ये एक्सिस के लिए, लेकिन हम इसे uniformly across the loop assume कर रहे हैं, मल्टीप्लाइड बाई मल्टीप्लाइड बाई आपका यहाँ पे जो भी इसका सरफेस एरिया रहा होगा। ठीक है, that is again your pi a square. सवाल यहाँ पे आपको दिख रहा है साफ साफ, आपका यहाँ पे सब कुछ कांस्टेंट है, यानी कि आई जो है आपको यहाँ पे दिखना चाहिए, it is proportional to what and okay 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 ये जो होगा आपका आर नहीं होगा, एक लूप के कारण इसके सेंटर पे जो आपको फील्ड होता है that is mu naught I by two into radius, तो यहाँ पे आपका रेडियस है, तो आपको यहाँ पे दिखना चाहिए this current is proportional to m upon r cube, क्योंकि बाकी सब जो है आपका यहाँ पे कॉन्स्टेंट्स है। So m upon r cube, जैसा कि हमको यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए में आपको दिख रहा है। ठीक है, एकदम अच्छा है। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं इसके बी पार्ट की, यानी कि इसके एट्थ वाले पार्ट की। इस वाले पार्ट में जनाब हमसे क्या कह रहा है, the work done in bringing the dipole from infinity to r from the centre of the loop by the given process is proportional to. ठीक है, ये हमारा आ चुका है current is proportional to m by r cube. जो एक्सटर्नल एजेंट को काम करना पड़ा होगा that is equal to delta U, change in potential energy. आपने इसे इंफिनिटी से उठा के यहां तक लाया है, यानी कि U final minus U initial. भैया इंफिनिटी पे आपका you initial कितना होगा, zero. There is no interaction between this magnet and this loop, right. तो ये तो आपका जीरो हो गया है, यानी it is simply equal to U final. Sir हमको you final लिखना आता है, आता है क्या? बिल्कुल ध्यान से देखिएगा मेरी बातों को, यहां पे देखिएगा। अब इसके अंदर आपको एक I current induce हो चुका है फाइनल कंडीशन में, ठीक है। तो ये भी आपको एक मैग्नेटिक डाइपोल की तरह बिहेव कर रहा है, जिसका मैग्नेटिक मोमेंट हम लोग यहाँ पे M2 मान लेते हैं। सर इस वाले इस वाले मैग्नेटिक मोमेंट के वजह से इस मैग्नेट के अक्रॉस आपको मैग्नेटिक फील्ड जो होगा वो इसी फॉर्मूले से गवर्न किया जाएगा, that is equal to mu naught divided by two pi, M की जगह आपने लिखा है M2 divided by your r cube, distance आपका आर ही है। आपको अब पता चल गया है कि इस वाले मैग्नेट के अक्रॉस आपका फील्ड कितना है, तो पोटेंशियल एनर्जी कितना होता था, minus M dot B vector.
right, minus M B cos of theta. अगर तुम यहाँ पे ध्यान से देखो तो भैया फील्ड आपका राइट साइड है और इस वाले मैग्नेट का मैग्नेटिक मोमेंट लेफ्ट साइड है, यानी कि इनके बीच में एंगल है 180 डिग्री का। So this is simply your M into B, जहाँ पे आपका एम होगा इस वाले मैग्नेट का मैग्नेटिक मोमेंट, बी आपको हो जाएगा ये वाला जो आपका प्राणी है। क्लियर है? This is your mu naught divided by 2 pi, नीचे में आपका एक आर क्यूब और यहाँ पे आपका एम टू। सर एम टू क्या है? M two is equal to current into इस लूप का surface area, that is your pi A square. तो यहाँ पे आपने लिखा है surface area into current, and current is, current is proportional to your M by R cube, right, यानी कि some constant M by R cube. अब अगर तुम ध्यान से देखो जो आपका ये you know work done, work done जो आपको यहाँ पे निकल के आ रहा है, यहाँ पे आपके सामने एम ऊपर में है, एम ऊपर में है, यानी work done is proportional to M का स्क्वायर डिवाइडेड बाई, यहाँ पे एक आर क्यूब है, यहाँ पे एक आर क्यूब है, यानी कि r to the power 6, which makes option number C as the correct one. Clear है एकदम? चलिए let us see the next question. 2022 का आपका सवाल है। 2022 में बेसिकली आपसे दो सवाल पूछे गए थे, लेकिन एक सवाल को ड्रॉप कर दिया गया था। सेकंड uh, सवाल का फिगर कुछ आपको इस प्रकार से था, ऐसा कुछ तो आपको सिलेंडर विलेंडर था और ये आपका एक्सेस था, ठीक है। तो वो सवाल यहाँ पे हम लोग नहीं देख रहे, उसको हमने वो सवाल आपका ड्रॉप कर दिया गया था। ये सवाल आपके सामने है, ध्यान से देखिएगा, है ना। आ, बहुत जगह इसको बड़े ही वियर्ड तरीके से सॉल्व किया गया है, ध्यान से देखिएगा, बड़ा ही सिंपल सा प्यारा सा सवाल है आपका। सवाल में आपसे कहता है कि consider an LC circuit with inductance इतना, कैपेसिटेंस इतना, kept on a plane, the area of circuit is 1 metre square. So basically हमारे पास यहाँ पे एक इंडक्टर है, हमारे पास यहाँ पे एक Capacitor है, इस प्रकार से ये एल हो गया है, ये सी हो गया है, और हमें इस, इस लूप का जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो हमें दे रखा है, area is equal to 1 metre square. अब हमसे क्या बोल रहा है, it is placed in a constant magnetic field of strength B naught which is perpendicular to the plane of the circuit. अब फील्ड अंदर है बाहर है उससे फर्क नहीं पड़ता है, आप यहाँ पे चलिए अंदर मान के चलते हैं, तो आपको फील्ड जो है वो अंदर की तरफ मान लेते हैं और फंक्शन दे रखा है B naught plus beta T, जहाँ पे बीटा की वैल्यू हमको सवाल में दे रखा है, ठीक है। At t equals to 0, the magnetic field strength starts increasing linearly by this function. The maximum magnitude of current in the circuit is dash milliampere. हमें वो करंट बताना है कि सर्किट में मैक्सिमम करंट कितना रहा होगा। अब देखिए, यह आपका कोई नॉर्मल एलसी ऑसिलेशन का सर्किट नहीं है। नॉर्मल एलसी ऑसिलेशन में आपको कोई कांस्टेंट ईएमएफ सोर्स नहीं होता था।
यहां पे क्या है, सबसे पहले तो भैया ये जो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे वेरी कर रहा है उसके कारण इस लूप में एक ईएमएफ इंड्यूस होगा। अगर हमने फील्ड को अंदर की तरफ माना है टाइम के साथ, देखिएगा टाइम का लीनियर वेरिएशन है, यहाँ पे प्लस साइन है, यानी टाइम के साथ फील्ड आपको इंक्रीज कर रहा है। तो इनटू the plane अगर फील्ड इंक्रीज करेगा तो आपका लेंज लॉ के हिसाब से जो आपको यहाँ पे ईएमएफ इंड्यूस होगा वो आपको ऐसा एंटी क्लॉकवाइज होगा, ताकि करंट का जो फील्ड हो वो बाहर की तरफ आ जाए। यानी कि आप यहाँ पे बेसिकली एक बैटरी बना सकते थे ई का। Now E is equal to E is equal to your minus d phi by D T. हमने ऑलरेडी यहाँ पे पोलैरिटी तो बना ही दिया है, तो माइनस साइन को भी छोड़िए, आप सिंपली यहाँ पे लिखिए d phi by D T, यानी कि D B A by D T. Obviously आपका एरिया तो कांस्टेंट है, आप यहाँ पे D B by D T ही लिखोगे, और भैया D B by D T यानी इस फंक्शन का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, चुपचाप से बीटा, ये जीरो हो जाएगा, इसका डिफरेंशिएशन बीटा। तो एरिया इंटू बीटा, एरिया आपका वन है और बीटा आपका कितना है 0.04। सो यहां से हमको पता चल रहा है कि भैया आपको इस सर्किट में बेसिकली एक कांस्टेंट ईएमएफ सोर्स आ चुका है 0.04 वोल्ट का। क्लियर है? अब इस इंफॉर्मेशन का काम खत्म हो गया है। आपके जीवन में अब न्यूमेरिकल कुछ ऐसा हो गया है, आपके जीवन में अब न्यूमेरिकल जो है कुछ ऐसा हो गया है कि भैया एक इंडक्टर है, एक Capacitor है और आपके पास एक ईएमएफ है ऐसा, where E is equal to 0.04 volts, ये आपका L, ये आपका C। इसमें हमसे पूछ रहा है कि भैया आपका what is the maximum magnitude of current in the circuit in terms of milliampere. ठीक है सर, तो देखिए क्या है आपको यहाँ पे धीरे धीरे इस सर्किट में आपको करंट जो है वो ग्रो करना शुरू करेगा। ठीक है, समय शून्य पे आपने सर्किट you know field आपका इंक्रीज होना शुरू होता है, जैसे ही फील्ड इंक्रीज होना शुरू हुआ उसी वक्त आपको ईएमएफ कांस्टेंट आ चुका है। अब इसमें करंट जो है धीरे धीरे ग्रो करना शुरू करेगा, इस Capacitor के अक्रॉस आपको चार्ज आना शुरू हो जाएगा। बढ़िया है सर। सर एक बात हम यहां पे देख सकते हैं, जब इसके जब इस इंडक्टर के अक्रॉस आपको इस डायरेक्शन में करंट इंक्रीज कर रहा होगा तो इंडक्टर में आपको एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा which will try to oppose the growth. ठीक है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे बैटरी ऐसे बनाया है, प्लस आपको लेफ्ट साइड है और छोटा डंडा राइट साइड है, जस्ट टू शो कि ये जो प्लस है इस करंट को अपोज करने की कोशिश करेगा, जिसका मैग्नीट्यूड हमको L D I by D T लिखना आता है। तो यहां पे हम इस ई को क्या लिख सकते थे, यहां पे हम इस ई को लिख सकते थे इसके अक्रॉस का potential difference, that is your L D I by D T plus, भैया यही तो होगा इसका मैग्नीट्यूड, प्लस इसके अक्रॉस का आपको हो जाएगा क्यू बाई सी। अब यहां पे देखिए इसको डबल डिफरेंशिएट करके आई का फंक्शन निकालना that is very very lengthy as well as, मतलब करने का कोई मतलब ही नहीं है। कॉमन सेंस अगर आप यहां पे लगाओ तो आपको सवाल में मैक्सिमम मैग्नीट्यूड ऑफ करंट ही तो पूछ रहा था। आप घूम फिर के करंट का इक्वेशन निकालेंगे, किसी आई का आपके पास अगर टाइम का फंक्शन है, आपको मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो आप उसको डिफरेंशिएट कर देते हो। आप क्या कर देते हो, अगर आपके पास I as a function of time है, आपको आई को मैक्सिमाइज करना होगा तो आप d I by d t equal to zero कर दोगे। That is the condition for I maximum. तो भैया जब मैक्सिमम करंट का condition d I by d t equal to zero है तो इसी इक्वेशन में d I by d t को जीरो कर दो ना। सो एट आई मैक्सिमम आपका d I by d t should be equal to zero. तो अगर ये टर्म आपका जीरो हो गया है यानी E is equal to Q by C, तो हमको पता चल गया कि सर जब आपका सर्किट में मैक्सिमम करंट है उस वक्त Capacitor पे जो चार्ज होगा वो चुपचाप से C इंटू ई होने वाला है। ठीक है, बढ़िया है सर। अब देखिएगा, अब कहानी जो है काफी ज्यादा सॉर्ट आउट हो रही है। तो हमको पता चल गया है कि जब सर्किट में मैक्सिमम करंट है उस वक्त आपका Capacitor पे जो चार्ज है वो आपको जनाब सीई है। अच्छा सर, अब देखिए इसका भी काम अपना खत्म है। Now look here very very carefully. तो भैया समय शून्य से लेके जब तक आपका ये मैक्सिमम करंट आया है तब हमने देखा है कि इस Capacitor पे सीई चार्ज है, यानी कि, यानी कि सर्किट से, इस सर्किट में आपको टोटल जो चार्ज फ्लो किया है वो आपको सीई फ्लो कर गया है। सो बेसिकली बैटरी ने क्या वर्क डन किया है, आप यहां पे लिख सकते हैं वर्क डन बाय बैटरी जो होगा वही तो सिस्टम में इंडक्टर को एज एनर्जी मिल रहा है और Capacitor को भी एक एनर्जी के रूप में मिल रहा है। वर्क डन बाय बैटरी जो होता है वो आपको होता है कितना, battery into charge flown, so Q into E. So basically ये आपको हो रहा है CE square, this is your half L I square max plus, और Q क्या है, Q तो आपको CE के बराबर था, यहां पे आप Q की जगह CE लिखिए, ये आपको हो जाएगा हाफ CE का स्क्वायर। सो बेसिकली आपको यहां से निकल के आ रहा है हाफ CE का square is equal to half L I maximum का स्क्वायर। ठीक है, आपका यहां से हाफ से हाफ मर गया है, तो यहां पे आपको जो आई मैक्सिमम दिख रहा होगा that is equal to E under root of C by L. Sir E की वैल्यू कितनी है, निकाला ना हमने 0.04, और सर सी बाई एल की वैल्यू कितनी है, सी की वैल्यू अपने को दे रखी है ten to the power minus three और एल की वैल्यू हमको दे रखी है ten to the power minus one. So this becomes 0.004, that is equal to 4 milli ampere. तो यहां पे आपके सवाल का जवाब 4 हो जाएगा। ठीक है, चलिए आई होप आपको सेशन समझ में आया है, इंटरेस्टिंग लगा है। मन करे तो hit the like button and, uh, um, keep, uh, sharing, and हम लोग मिलते रहेंगे। तब तक के लिए take care, wish you all the very best.